Hello everyone, welcome to School Diaries. So इस वीडियो में हम देखते हैं english सब्जेक्ट का एक क्वेश्चन पेपर। सो यहाँ पे जो है 80 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर है, कहीं पर 40 मार्क्स का होता है, कहीं पर 80 मार्क्स का, ठीक है। तो 80 मार्क्स का एक english क्वेश्चन पेपर हम देखते हैं आज। सो, सबसे पहले सेक्शन ए है। सेक्शन ए हमेशा अनसीन पैसेज का होता है, या फिर आपको एक अनसीन पैसेज दिए जाएगा, मतलब कहीं से भी एक पैसेज उठा के दे देते हैं और उसके बाद फिर उसके ही ऊपर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो पैसेज को अच्छे से पढ़ना है, जहाँ पर भी वो लाइन है उसको स्पेशली रीड करना है और इन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं इस तरीके से, ठीक है। तो ये तो सारा अलग ही होगा। तो, तो ये क्वेश्चन नंबर वन और ये क्वेश्चन नंबर टू और क्वेश्चन नंबर थ्री, ये तीनों जो है उसी पैसेज से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। सो अनसीन पैसेज की प्रैक्टिस करवानी है, वो पैसेज भी हो सकता है या कोई पोएम भी हो सकता है, ठीक है। तो देखते हैं। फिर देखिए यहाँ पर एक अनसीन पोएम भी दिया गया है, ये भी एक पोएम है जो आपके बुक में नहीं है, बाहर से एक पोएम दिया है और then questions उसके ऊपर पूछे गए हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे अनसीन पैसेजेस, अनसीन स्टोरीज और पोएम्स की प्रैक्टिस आपको करवानी है, ठीक है, क्योंकि सेक्शन ए हमेशा वैसा ही होता है, सेक्शन ए हमेशा कॉम्प्रिहेंशन ही होता है, ठीक है। सो ये question number one two three जो है उसी पोएम के ऊपर वाले उसी पोएम से पूछे गए क्वेश्चंस हैं। अब आगे फिर आता है बी पार्ट। बी पार्ट हमेशा राइटिंग पार्ट होता है, उसमें जो भी आपके स्कूल में करवाया गया होगा, जैसे लेटर राइटिंग, नोटिस राइटिंग या फिर इनविटेशन राइटिंग या फिर कार्ड बनाना, है ना। तो जो भी, जो भी बच्चों को राइटिंग पार्ट में करवाया जाता है या फिर पैराग्राफ लिखना, कोई शॉर्ट एस्से लिखना, तो वही होता है हमेशा जो है आपका बी सेक्शन, मतलब सेक्शन बी, ठीक है। तो यहाँ पे पोस्टर राइटिंग पूछा है, पोस्टर बनाना या फिर अब एक पैराग्राफ या फिर एक टॉपिक दिया जाएगा, उसके ऊपर आपको एक पैराग्राफ लिखना है और क्लूज भी दिए हैं कि क्या क्या पॉइंट्स आप मन में याद रख सकते हैं जब आप ये पैसेज लिखेंगे। तो सो ऑप्शन है या फिर ये करो या फिर ये करो, तो ऐसा ये है सेक्शन बी। अब जैसा कि ये 80 मार्क्स का क्वेश्चन है तो, तो यहाँ पे दो राइटिंग पार्ट है, एक, एक पोस्टर और पैराग्राफ के बीच में ऑप्शन है और यहाँ पर एक नोटिस राइटिंग, नोटिस राइटिंग और इनविटेशन कार्ड राइटिंग, इन दोनों के ऊपर भी एक ऑप्शन है। दो चीज़ें हैं जो आपको राइटिंग पार्ट में करनी है। उसके बाद और सेक्शन बी के बाद फिर हमेशा ग्रामर पार्ट होता है, ग्रामर के बुक से पूरे क्वेश्चंस आते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए नंबर फाइव पे प्रपोजिशंस, करेक्ट प्रपोजिशंस लगाना है जो कि ऑप्शंस दिए गए हैं, तो इसमें से आपको करेक्ट प्रपोजिशन लगाना है। यहाँ पे देखिए अंडरलाइन करना है सारे एडवर्ब्स को, है ना, जो काम की विशेषता बताते हैं, तो वो एक क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद देखिए सारे फॉर्म्स का सिंपल पास्ट टेंस लिखना है, या, या जैसे कि ओपन बन जाएगा ओपेंड, है ना, ईट बन जाता है ate, play played, run ran, ठीक है। तो ऐसे पास्ट टेंस लगाने वाला। And then comparative and superlative form है ना, जैसे हॉट हो जाता है hotter hottest, easy easier easiest, then good better best, है ना, एंड मच का मोर और मोस्ट। तो ये सुपरलेटिव जो हमने कंपैरेटिव फॉर्म्स पढ़े थे उसमें से क्वेश्चन है। और यहाँ पे कंजंक्शन के ऊपर क्वेश्चन है एंड बट सो और कहाँ पर क्या लगाना है, जो कि आप यहाँ पे ऐसे देख सकते हैं। तो ये है ग्रामर पार्ट। देन उसके के बाद फिर आता है लिटरेचर पार्ट, मतलब आपका जो पूरा रूट्स एंड विंग्स है उसमें से क्वेश्चन आंसर्स है ना। तो यहाँ पे देखिए ये एक पैसेज दिया है जो क्रिकेट मैच वाले चैप्टर का है, देन उसके ऊपर से क्वेश्चन आंसर्स, ये सब आपने अपने कॉपी में किया ही होगा, वही है, ठीक है। और कुछ फिल इन दी ब्लैंक्स दिए हैं। फिर एक क्वेश्चन पोएम से दिया गया है जो कि आपके नॉटी बॉय वाला चैप्टर है, a song about myself. Then उसके ऊपर सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। उसके बाद बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, क्योंकि ये पेपर काफ़ी बड़ा है, 80 मार्क्स का है, इसलिए बहुत सारे क्वेश्चंस हैं आपके लिटरेचर से भी, ठीक है। एंड देन देखिए लास्ट में दिया है कि इंपॉर्टेंस ऑफ बिग ट्री। आप एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी दिया गया है एक एस्से की तरह की how big trees are important, मतलब अपने अकॉर्डिंग कुछ भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं पेड़ों के बारे में। तो ये पेपर काफ़ी बड़ा है क्योंकि ये 80 मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक है। कहीं कहीं पर अगर आपका इवैल्यूएशन टाइप हो रहा है तो आपका 40 मार्क्स का पेपर भी हो सकता है, तो इसका जस्ट आधा होगा आपका, ठीक है। वो डिपेंड करता है स्कूल पे। तो ये जो है 80 मार्क्स का english का एनुअल एग्जाम का पेपर है क्लास 3 का। सो बट आप कॉन्सेप्ट्स देख सकते हैं, ग्रामर पार्ट देख सकते हैं आपके प्रैक्टिस के लिए, है ना। बाकी सब तो अलग ही होगा सारे स्कूल का। सो होप आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। प्रैक्टिस करिए इस तरीके से अपने english के एग्ज़ाम की। Thank you, all the best, bye bye.